हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। नई सरकारी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है। 23 जुलाई को बिल्कुल फ्रेश एडवर्टीजमेंट आया है। ओपनिंग date जो है आवेदन की 25 जुलाई से है और क्लोजिंग date है 14 अगस्त। last date ध्यान में रखनी है, 14 अगस्त तक जो है आप लोग आवेदन कर सकते हैं। vacancy बहुत सारे सब्जेक्ट में है। सैलरी भी जो है नोटिफिकेशन में मेंशन की गई है। 47,600 तो बेसिक पे ही रहेगी, 1,51,000 तक जो है यहाँ सैलरी जाएगी। तो ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है नोटिफिकेशन को पूरा चेक करेंगे, सब्जेक्ट देखेंगे, कैसे अप्लाई करना है, सारा प्रोसेस समझेंगे। टोटल 3069 vacancy है जो कि कैटेगरी वाइज बांटी गई है, जिसमें 1703 तो जनरल कैटेगरी की है। इसमें पंजाबी सब्जेक्ट है, उर्दू है, सोशियोलॉजी है, Sanskrit, psychology, political science, physics, physical education, music, mathematics, home science, history, Hindi, geography, fine art, English, economics, commerce, chemistry and biology. तो ये सभी विषयों में vacancy है और इनको कैटेगरी वाइज जो है आप देख सकते हैं, general, SC, BCA, BCB, EWS और फीमेल कैंडिडेट के लिए जो है अलग से रिजर्वेशन है इसमें। तो ये पूरा चार्ट जो है आप देख सकते हैं। vacancy कहाँ से जारी की गई है, तो vacancy आई है हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से। एडवर्टीजमेंट नंबर ध्यान में रखना है 18237 ऑफ 2024, क्योंकि बहुत सारे विज्ञापन आ जाते हैं तो कंफ्यूज हो जाते हैं नोटिफिकेशन जब हमने चेक करना होता है। नेम ऑफ द पोस्ट है पीजीटी, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की vacancy है, जितने भी सब्जेक्ट में है ये vacancy. और ये जो है हरियाणा कैडर और मेवात कैडर के अंतर्गत ये vacancy आई है। date ऑफ पब्लिकेशन आप देखें 23 जुलाई 2024 का नया एडवर्टीजमेंट है। ओपनिंग date 25 जुलाई 2024 से आवेदन आप कर पाएंगे। क्लोजिंग date जो है 14 अगस्त 2024 है। अब चलिए देख लेते हैं एलिजिबिलिटी, how to apply. तो यहाँ पर जो है H P S C dot government dot in, इस पर जाकर जो है आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। अब चेक कर लेते हैं क्वालिफिकेशन क्या कह रहे हैं। ये देखिए क्वालिफिकेशन के लिए इन्होंने कहा है बाहरी राज्य के कैंडिडेट जो है यहाँ पर आवेदन तभी कर पाएंगे जब उनका एच टेट क्लियर होगा। हरियाणा टेट अगर आपने क्लियर किया हुआ है, आप किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर लिखा है मैट्रिक विद हिंदी या संस्कृत। आपने हिंदी या संस्कृत या तो मैट्रिक में पढ़ी है या ट्वेल्थ में पढ़ी है, बीए में पढ़ी है या एमए में पढ़ी है, आपने हिंदी जो है एक सब्जेक्ट के रूप में पढ़ा है, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद सब्जेक्ट में क्वालिफिकेशन जो है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर बायोलॉजी में MSc zoology, botany, bioscience, biochemistry, genetic, microbiology, plant physiology, biotechnology, life science, बहुत सारे सब्जेक्ट हैं इसके अंतर्गत। अगर आपने इसमें मास्टर डिग्री किया हुआ है और बीएड किया हुआ है तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। बीएड में कितने परसेंटेज है, पोस्ट ग्रेजुएट में आपके कितने परसेंटेज है, ऐसा कुछ भी नहीं है, कितनी भी परसेंटेज आपकी रही हो। इसी तरीके से सभी में है कि आप जो है मास्टर डिग्री आपके सब्जेक्ट में और बीएड। सिलेक्शन कैसे रहेगा, तो सिलेक्शन जो है यहाँ पर एग्ज़ाम रहेगा। vacancy जो है हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से है, परमानेंट सरकारी नौकरी है, तो इसमें जो है एग्ज़ाम ज़रूर है। स्क्रीनिंग test होगा, टोटल नंबर ऑफ एमसीक्यूज आपके हंड्रेड रहेंगे, दो घंटे। syllabus जो है सब्जेक्ट वाइज अलग दिया हुआ है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ और देखें आप, यहाँ पर आपका जो एग्ज़ाम रहेगा तो किस लैंग्वेज में रहेगा, हिंदी इंग्लिश दोनों में, केवल इन सब्जेक्ट में रहेगा। Commerce, economics, fine art, geography, history, music, physical education, political science, psychology and sociology, ठीक है। बाकी जो सब्जेक्ट हैं जैसे बायोलॉजी है, केमिस्ट्री है, होम साइंस है, मैथ्स है, फिजिक्स है, ये केवल इंग्लिश लैंग्वेज में ही आएंगे। एग्जाम तो होगा ही, साथ में इंटरव्यू भी रहेगा और इंटरव्यू का जो वेटेज रहेगा वो 12.5% रहेगा। अब देखें यहाँ पर स्केल ऑफ पे, सैलरी आप देखें काफ़ी अच्छी सैलरी है, 47,600 से लेकर one lakh fifty one thousand hundred. इसके अलावा जो है जो सरकारी भत्ते हैं वो टाइम टू टाइम मिलेंगे। तो अब जो है अगर आप यहाँ पर एस्टेट क्लियर किए हुए हैं तो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर बनने के लिए बिल्कुल तैयार अपने आप को करें। syllabus आप देख लें, नीचे syllabus दिया हुआ है। एज लिमिट जो है यहाँ अठारह से लेकर forty two, eighteen to forty two year तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। भारत में किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं, बिल्कुल यहाँ पर लिखा हुआ है। ज़रूरी नहीं है कि आप हरियाणा के ही हैं तो ही फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, बस आपका एस्टेट क्लियर होना चाहिए। आयु सीमा में छूट भी है, जनरल कैटेगरी 42 ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। और इसमें आयु सीमा में छूट जो हरियाणा के हैं एससी पाँच साल की है, बैकवर्ड क्लासेस हैं पाँच साल की है और पीडब्ल्यूबीडी हैं उनको भी पाँच साल की छूट है। वुमेन कैंडिडेट जो है अनमैरिड वुमेन है वो उनको पाँच साल की छूट है, विडो हैं उनको भी पाँच साल की छूट है, ठीक है। तो पाँच साल की जो है यहाँ पर आयु सीमा में छूट दी जा रही है। रिजर्वेशन जो है वो बिल्कुल इसका बेनिफिट जो है जो आरक्षित वर्ग है उनको मिलेगा।
और भी इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि आपके जानने के लिए, हमने एज देख ली, क्वालिफिकेशन देख ली, सैलरी चेक कर ली और नंबर ऑफ vacancy, सब्जेक्ट देख लिए, ठीक है। last date जो है वो 14 अगस्त है, ध्यान में रखना है। यहाँ पर देखें एप्लीकेशन फीस, एप्लीकेशन फीस जो है बिल्कुल अधिक है, बहुत अधिक है। मेल कैंडिडेट जनरल कैटेगरी के या बैकवर्ड क्लासेस के हैं या all category of other state के हैं तो वन थाउजेंड रुपीज़ है यहाँ पर फीस। फीमेल कैंडिडेट, सभी फीमेल कैंडिडेट यहाँ पर टू फिफ्टी रुपीज़ है, ठीक है, चाहे वह हरियाणा की हैं या हरियाणा से बाहर राज्य की हैं। यहाँ पर बिल्कुल स्पष्ट है, for female candidate of all category of other states two fifty. बाकी जो है मेल कैंडिडेट के लिए काफ़ी अधिक है एप्लीकेशन फीस। यहाँ पर मेल फीमेल कैंडिडेट अगर S C, B C, E S M category के हैं हरियाणा के तो उनकी भी 250 है, ई डब्ल्यू एस की भी 250 है। पी डब्ल्यू बी डी की कोई फीस नहीं है। तो सभी महत्वपूर्ण जानकारी मैंने आप लोगों को दे दी है। एप्लीकेशन फॉर्म में आप लोगों को अपलोड करना है, स्कैन फोटो, सिग्नेचर, डिग्री आपकी, एजुकेशन क्वालिफिकेशन और बाकी आपके और सर्टिफिकेट, ठीक है। तो ये सब जो है अगर आप आवेदन करेंगे तो सारी चीज़ें ध्यान में रखना है। ये 14 दिए हुए हैं आप लोगों को, स्कैन कॉपी आपको अपलोडेड करनी है एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय, तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है। तो vacancy जो है काफ़ी अच्छी है क्योंकि परमानेंट है, गवर्नमेंट job है और सैलरी भी जो है इसमें काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी आप लोग जो है यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, H P S C dot government dot in. Advertisement number ध्यान में रखना है, ठीक है। एडवर्टीजमेंट नंबर है eighteen two thirty seven of two thousand twenty four और date ऑफ पब्लिकेशन है 23 जुलाई 2024। बिल्कुल नया एडवर्टीजमेंट है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.